ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं करक राशी वालू अब आपको न्यायक के देवता कर्म फल दाता भगवान शनिदेफ के अशिरवास से 22 जुलाई से 28 जुलाई यानि के इन साथ दिनों में मिलने वाली है बड़ी तूफानी खबर जादोस्तो आपको बता दें भगवान शनिदेफ के अशिरवास से आपके लिए 22 जुलाई से 28 जुलाई यानि के इन साथ दिनों का जो समय है वैस समय बहुत अच्छा समय रहने वाला है जा दोस्तो इन साथ दिनों में शनी का शश्योग का रशिद्योग और भग्यवान योग बना है जिसमें कि आपके लिए इन साथ दिनों में बड़ी तूफानी खबर मिलने वाली है बहुत बड़ी खुसकबरियों के आपको प्राप्ती होंगी अने को प्रिकार के लाब धनलाब बड़ी बड़ी सफलताओं के आपको प्राप्ती होने वाली है इन साथ दिनों में जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जा दोस्तों में बड़ी खुसकबरियां कौन-कौनसी है इसलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक अवश बने रहें और अंत तक इस वीडियो को आप पूरा देखें पिलकुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें तो की है वीडियो आपकी राशी वालों के लिए बहुती बहत पापोने रहने वाली हैं दोस्तों वीडियो का कैसे रूख करें सबसे पहले आप से रिक्वस से आपके राशी वालों के लिए 22 जुलाई से 28 जुलाई याने के निसात दिनों का यह महत्पपून समय दोस्तों यह समय आप अपने वहवार तथा म्रदु भासिता द्वारा खराब संबंदों को सुधार ने में सफल रहेंगे आपकी सकारात्मक सोच जैसे भाग्य की अपेक्षा कर्म पर विश्वास करना आपके लिए श्वाबाविक ही उत्तम परिस्तितियां उत्पन करेगी घर में कोई धर्मिक आयोजन भी हो सकता है दोस्तो यह समय पिछले कुछ समय से चली आ रही बादाओं को दूर करने में आप सफल रहेंगे जिससे आप में आत्म संतुष्टी का भाववी रहेगा राजनितिक वे सामाजिक गतिविदियों में विसेस योगदान रहेगा एक खास मुकाम भी आपको इस समय हासिल होगा समय मान वे प्रतिश्ठ वर्दक है धर्म कर्म वे आध्यत्मिक कार्रो के प्रती रुची रहेगी वे विसे धर वे दुनियादारी के बीच बहतरीन संतुलन बना कर रखेंगे दोस्तो यह समय उधार दिये हुए किसी पैसे का कुछ हिस्सा आपको वापस मिल सकता है अपनी दिन चरिया को विविस्तित रखते हुए अपनी विसेस प्रतिबा को जागरित करने में समय व्यतीत होगा विसेस कर ग्रहनियां स्वैम को साबित करने में सफल रहेंगी विध्यार्तियों को अपनी परिक्षा में सफल ताहसिल होगी बड़े वुजुर्गों का इसने और आशिरवाद आप पर सदे बना रहेगा किसी जवतमंद मित्र की मदद करने से मन में खुसी रहेगी दोस्तो अपने उसुलों वे सिद्दांतों के साथ किसी भी तरह का समझोता ना करना आपको मजबूत बना कर रहेगा दोस्तो यह समें अपनी समझभूज वे बुद्धी मता के दुआरा अपने कारों को सुचारों रूप से संपन करने में आप सफल रहेंगे कार को योजनाबद तरीके से करना आपको विसेश सफलता प्रदान करेगा घर में मित्रो या महमानों का आगमन होगा तता सभी सदस्ये आपसी मेल जोल का लुप्त उठाएंगे दोस्तो साती सात इस समय कभी कभी आपका मन मोजी स्वभाब दूसरों के लिए परिशानी का कारण बन सकता है घर में परिवारिक सदस्यों के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर गलत फहमी उत्पन हो सकती है जिसकी वज़े से किसी बाहरी व्यक्ती का हस्त छेप हो सकता है दोस्तो यह समय ध्यान रखिये कि कोई अपना ही नजदी की मित्र दोका या फिर ठगी कर सकता है युवा वर्ग की अपने केरियर के प्रती लापरवाही भविश्य के लिए नुकसान दैक रहेगी इसलिए सावधानी रखना आपके लिए अतियावशक है दोस्तो यह समय किसी नजदी की मित्र की नकारात्मक गती विदी से आपको आगात या फिर धक्का लग सकता है गाड़ी या मकान संबंदित कागजाद आप बहुती समाल कर रखें दोस्तो कभी कभी किसी विशेस विशे को गहराई से जानने की इक्षा आपको अपने लक्षे से भटका सकती है थोड़ा सावधान रहें परन्तु जादा आत्मक केंद्रित होने से इसका नकारात्मक असर आपके व्यक्तिकत तथा परिवारिक जीवन पर पढ़ सकता है किसी धार्मिक उतसव में गरत फहमी की वज़े से किसी के साथ कहा सुनी हो सकती है इसलिए अपने वहवार को सयमित बना कर रखना आपके लिए अति आवशक है दोस्तो यह समय अपने भाई भेनों के साथ संबंद मधुर बना कर रखें तो कि किसी प्रकार की कहा सुनी हो सक सकती है विद्यार्तियों का ध्यान अपनी पढ़ाई से बटक कर व्यर्थ के कारों में लग सकता है जिससे कोर्स पूरा करने में दिक्कत आ सकती है विद्यार्ति लोग अपनी पढ़ाई के प्रती किसी प्रकार का समझोता ना करें अन्यता रिजल्ट खराब हो सकता है अप आप ना उलजें साफधान रहें दोस्तों बात करें लव लाइफ के नजरिये से तो यह समय पती पतनी के बीच एहम का टकराव हो सकता है परन्तु समय रहते आप नकारत्मक परस्ततियों को काबू में पा लेंगे जिससे पती पतनी में नजदी किया बढ़ेंगी विवा संब मंदित कारों में विस्तता भी बनी रहेगी दोस्तों साथिसात अत्यादिक विस्तता के कारण परिवार पर आप ध्यान नहीं दे पाएंगे परन्तु जीवन साती का सयोग परिवारिक वातावरण को उचित बना कर रखेगा पती पतनी के आपसी संबंद अच्छे रहेंग प्रेम संबंदों में भी प्रेगड़त आएगी दोस्तों बात अगर आपके वेवशाय और केरियर की करें तो इस समय आपकी कोई ऐसी बात उजागर हो सकती है जिससे आप गोपनिय रखना चाते थे वेवशाय के कारें अभी लंबित ही रहेंगे नोकरी पेसा लोगों को भी ओफिस से संबंदित कोई भी नजदी की यात्रा करनी पड़ सकती है जिससे आपको अधिक लाब पहुंच सकता है दोस्तों कर छेत्र में किसी विशेश व्यक्ति से मुलाकात आपकी तरक्की वेजीत के लिए साहिक रहेगी नोकरी में अपने टार्गेट को पाने में आ आपको कामिया भी भी हासिल होगी दोस्तों किसी के साथ शाजेदारी करते समय नुकसान फायदे की इस्तितियों पर भी अवस्थ से विचार विमर्स करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों साती साथ इस समय किसी प्रिक्टार की वेवसाई के प्रतिस परदा में अपने उपर हावी होने ना दें तता धहरे पूरवक अपने अन्य कारों के प्रती समर्पित रहें अवश्य ही आपको सफलता प्राप्त होगी नौकरी में प्रोमोशन या फिर ट्रांसफर के आपके लिए योग बन रहे हैं दोस्तों यह समय कार्यचित्र में कारों के वे लोग किसी प्रकार की राजनिती उत्पन कर सकते हैं सावधान रहें दोस्तों साथी साथ यह समय मसीनरी वे तेल सम्मंदित व्यवसाय भरपूर मुनाफिक कमाने की इस्तिती में हैं इसलिए पूरा ध्यान अपने काम पर ही केंदिरित रखें परन्तु हर काम में पेपर प्रकार की इंक्वारी आदी बैठ सकती हैं सावधान रहें दोस्तों साथी साथ खान पान से सम्मंदित व्यवसाय धीरे धीरे व्यवस्तित होंगे अपने काम के क्वालटी में और अधिक सुधार लाने की आपको आवशक्ता हैं जो आपके लिए बहुती फैदेबंद दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय आपका स्वास्थ उत्तम रहेगा किसी प्रकार की चिंता आप ना करें वाहन या मसीन सम्मंदित उपकरणों का सावधानी पूरुवक आप उपियोग करें क्योंकि किसी प्रकार की चोट या फिर एक्सिडेंट की आसं का बन रही है दोस्तों साती सात यूरीन इंफेक्शन जैसी समस्या उत्पन हो सकती है तरल प्रधार्तों का अधिक से अधिक आप सेवन करें गलत खान पान की वज़े से गैस वे पेट खराब होने जैसी समस्या उत्पन हो सकती है प्रकर्तिक चीजों को अधिक से अधिक सेव मिलाएं जो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा